देखो प्रतिशत का बासठ नंबर क्वेश्चन देखो क्या कहता है, सिक्सटी टू कि एक आदमी आठ हज़ार पाँच सौ पचास की अपनी आय में से पाँच हज़ार सात सौ रुपये खर्च करता है। अगर उसकी आय में उन्नीस प्रतिशत और खर्च में तेरह प्रतिशत बढ़ जाए तो बचत बचत में कितने प्रतिशत का परिवर्तन होगा। देखो इनकम और एक्सपेंडिचर, इनकम आठ हज़ार पाँच सौ पचास और खर्च कितना करता है सत्तावन सौ रुपये, ठीक। जीरो से जीरो कट गया, उन्नीस का पहाड़ा पढ़ो, उन्नीस या सत्तावन जीरो, उन्नीस से उन्नीस चौक छिहत्तर, नौ उन्नीस पंजे पचानवे। पंद्रह का पहाड़ा पढ़ो, पंद्रह तिया पंद्रह दूनी तीस और पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन बटे दो, ठीक। Income equal to saving plus expenditure, खर्च, ये खर्च है, ये बचत है और ये उसकी आय है, ठीक है। अगर इनकम तीन रुपये है और वो खर्च दो रुपये करता है तो बचाता कितना, एक रुपये, जीरो लगा दो सभी को, कैलकुलेशन में आसानी होगी। आय कितनी, उन्नीस प्रतिशत बढ़ जाती है। इनकम को अगर उन्नीस प्रतिशत बढ़ाएंगे तो तीन सौ का उन्नीस परसेंट कितना होगा, उन्नीस तीस सत्तावन, ठीक है। और खर्च की क्या कहता है कि खर्च तेरह प्रतिशत बढ़ जाए तो तेरह दूनी कितना बढ़ जाए, छब्बीस बढ़ जाए। अब देखो यदि इनकम सत्तावन रुपये बढ़ती है, खर्च उसमें से छब्बीस रुपये होता है, भाई इनकम सत्तावन रुपये बढ़ती है, छब्बीस रुपये उसमें से खर्च हो जाता है, तो बच तो सेविंग कितना होता है, इकतीस। अब इकतीस रुपये सेविंग होती है कितने पर, सौ रुपये पर गुना में सौ, सौ से सौ कट गया, कितना बच गया, इकतीस प्रतिशत। और यही क्या हमारा आंसर, यानी जो सी ऑप्शन है, तीन नंबर जो ऑप्शन है वो बिल्कुल आपका सही उत्तर है।